सुल्तानपुर नामक एक छोटे से गांव में नरेंद्र नाम का लड़का अपनी बूढ़ी मां के साथ एक छोटे से घर में रहता था। नरेंद्र के पिता का बचपन में ही उनकी किसी बीमारी का चलते देहांत हो चुका था। पिता की गुजर जाने के बाद उसकी मां ने दूसरों के घर में काम करके नरेंद्र का पालन पोषण किया था। एक दिन नरेंद्र की मां नरेंद्र से कहती है,
बेटा, जब तेरे पिताजी का देहांत हुआ था, जब तू दो साल का ही था, तुझे मैंने बड़ी मेहनत मशक्क़त से पाला है। तुझे ही घर का सारा काम संभालना होगा। तू कुछ काम देख ले।
माँ, मैं पढ़ा लिखा भी तो नहीं हूं, मुझे मजदूरी के अलावा और कोई काम नहीं मिलेगा। अगर मैं पढ़ा लिखा होता तो मुझे कोई छोटी मोटी नौकरी मिल जाती, और आजकल तो मजदूरी भी बहुत मुश्किल से मिलती है।
बेटा, अभी हाथ पर हाथ रखकर तो नहीं बैठ सकते। तुझे कुछ काम करना ही पड़ेगा। घर में खाने के लिए कुछ भी राशन नहीं है। तू कल कोई काम देख लेना।
अगले दिन नरेंद्र भी मजदूरों के एक ठिकाने पर जाता है जहां लोग मजदूरों को बुलाने आते थे। वहां बहुत से मजदूर होते थे, लेकिन नरेंद्र को कोई भी काम नहीं देता है। नरेंद्र हार थक कर अपने घर जाने लगता है। तभी नरेंद्र को उसका एक दोस्त मिलता है। वह नरेंद्र से कहता है,
अरे नरेंद्र भाई, इतनी तेज धूप में कहां से आ रहे हो? बड़े उदास दिख रहे हो।
भाई, मैं काम देखने गया था, लेकिन कोई काम नहीं मिला। अब माँ को क्या जवाब दूंगा? बस यही बात परेशान कर रही है।
अरे नरेंद्र भाई, इतनी सी बात तो तुम मुझे बता देते, मैं तुझे काम दिला दूंगा। कल तू मेरे घर आ जाना, मैं तुम्हें एक जगह काम दिलवा दूंगा।
ठीक है भाई, कल मैं तुम्हारे घर आ जाऊंगा।
इतना कहकर नरेंद्र अपने घर चला जाता है।
आ गया बेटा तू, मैं तेरा ही इंतजार कर रही थी। कुछ काम मिला कि नहीं?
माँ, काम तो कुछ नहीं मिला, लेकिन मुझे मेरा एक दोस्त मिला था, वह मुझे काम दिलवाने के लिए कह रहा था। उसने मुझे कल बुलाया है।
बेटा, कल तू जाकर काम देख ले। मैं आज बराबर वाले घर से एक किलो चावल उधार लेकर आई थी। रोज रोज उधार मांगने में शर्म आती है बेटा।
तुम ठीक कह रही हो माँ, मैं कल जाकर कोई काम जरूर ढूंढ लूंगा।
अब नरेंद्र आपकी मां के साथ खाना खाकर सो जाता है और अगले ही दिन सुबह होते ही अपने दोस्त के घर चला जाता है। उसका दोस्त उसे एक गोदाम पर ले जाता है। गोदाम का मालिक नरेंद्र से कहता है,
सुनो नरेंद्र, तुम्हारे दोस्त सुमित ने मुझे तुम्हारे बारे में सब बता दिया है। तुम अब से यही काम करोगे। तुम्हें यह बोरियां गाड़ी से उतारकर गोदाम में डालने हैं। हर गाड़ी को खाली करने के लिए तुम्हें पूरे दो सौ रुपए मिलेंगे। चलो अब काम पर लग जाओ।
नरेंद्र गाड़ी से सभी बोरी उतारकर गोदाम में रख देता है।
मालिक, मैंने सारी बोरियां गाड़ी से उतारकर गोदाम में रख दी है। अब मुझे मेरे मजदूरी के पैसे दे दो।
नरेंद्र, तुम्हें तो बहुत जल्दी सारी बोरियां गोदाम में रख दी। यह लो अपनी मजदूरी और कल जल्दी आ जाना।
नरेंद्र अपने मालिक से पैसे लेकर चला जाता है। मजदूरी के पैसों से वह घर का राशन लेकर आता है और फिर अपने माँ से कहता है,
मां, मैं पूरे हफ्ते का राशन लेकर आया हूं। अब तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है।
ये तूने बहुत अच्छा किया जो पूरे हफ्ते का राशन लेकर आया। वैसे बेटा, काम क्या था?
मां, मजदूरी के अलावा और क्या काम हो सकता है? गाड़ी से बोरियां उतारकर गोदाम में रखी थीं, उसकी वजह से सारा शरीर दुख रहा है। तुम मुझे जल्दी से खाना दे दो, उसके बाद मैं जाकर आराम करता हूं। मुझे सुबह जल्दी निकलना है।
नरेंद्र खाना खाकर सो जाता है। शरीर में थकावट की वजह से नरेंद्र की आंख सुबह देर से खुलती है। नरेंद्र सुबह जल्दी से उठकर अपनी मां को बगैर बताएं काम पर चला जाता है। जब नरेंद्र काम पर पहुंचता है तो गोदाम का मालिक नरेंद्र से कहता है,
अरे नरेंद्र, यह कोई वक्त है आने का? मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। सुबह से दो गाड़ी खाली हो चुके हैं, इसलिए मैंने किसी और को काम पर रख लिया। मैंने तुम्हें कल ही बता दिया था कि सुबह जल्दी आना है, लेकिन तुमने मेरी बात की कोई परवाह नहीं की।
मालिक, कल रात को शरीर बहुत दुख गया था, इसलिए पता ही नहीं चला कि सुबह कब हो गई। मैं आज के लिए आपसे माफी मांगता हूं। कल से मैं समय से पहले ही आ जाऊंगा।
भाई, मैं दूसरे आदमी को काम पर रख चुका हूं। वह सुबह से दो गाड़ी खाली कर चुका है। अब मैं उसे मना नहीं कर सकता, इसलिए तुम कोई और काम ढूंढ लो।
नरेंद्र निराश होकर वहां से चला जाता है।
अरे बेटा, तू सुबह बगैर बताएं चला गया था, कुछ खाकर भी नहीं गया। यूं खाली पेट मत जाया कर, नहीं तो शरीर में कमजोरी आ जाएगी। अगर तू जाने से पहले मुझे बता देता तो मैं तेरे लिए कुछ खाने के लिए बना देती।
मां, मुझे काम पर जाने के लिए देरी हो गई थी, इसलिए मालिक ने मुझे काम से मना कर दिया। उन्होंने किसी और को काम पर रख लिया।
बेटा, यह तो बहुत बुरा हुआ। तू अब क्या करेगा? तू कोई और काम देख ले।
मां, मुझसे मजदूरी नहीं होगी, मैं अपना खुद का काम शुरू करूंगा।
बेटा, तू अपना क्या काम शुरू करेगा? और अपना काम शुरू करने के लिए तो बहुत पैसा चाहिए। इस वक्त हमारे पास एक रुपए भी नहीं है। बेटा, तू महीना दो महीना किसी और के यहाँ काम कर ले। जब तेरे पास पैसे हो जाए तो तू अपना काम शुरू कर लेना।
तुम सही कह रही हो मां, मैं कल दूसरा काम ढूंढने चला जाऊंगा।
अगले दिन नरेंद्र काम की तलाश में घर से निकल जाता है। रास्ते में उसे बूढ़ा आदमी मिलता है। वह नरेंद्र से कहता है,
बेटा, क्या तुम मेरा यह सामान मेरे घर तक पहुंचा दोगे? मेरे शरीर में इतनी जान नहीं है कि मैं इसे ले जा सकूं।
अरे बाबा, तुम परेशान क्यों होते हो? मैं अभी तुम्हारा सामान तुम्हारे घर तक पहुंचा देता हूं। तुम यह सामान मेरे सर पर रख दो।
बूढ़ा आदमी नरेंद्र के सर पर सामान रख देता है। नरेंद्र उस सामान को उसके घर तक पहुंचा देता है। बूढ़ा नरेंद्र से कहता है,
बेटा, तुमने मेरी मदद की है, इसलिए मैं भी तुम्हारी मदद करना चाहता हूं। मैं जानता हूं तुम सुबह से काम की तलाश में भटक रहे हो, लेकिन तुम्हें कोई भी काम नहीं मिला है। मेरे पास ये संदूक है, इसमें बहुत सारा सोना है। मैं चाहता हूं ये संदूक तुम अपने साथ ले जाओ। मेरा कोई पता नहीं कि कब मैं ऊपर पहुंच जाऊंगा। मेरे बाद अगर यह संदूक किसी गलत आदमी के हाथ लग गया तो बहुत बड़ी मुसीबत आ जाएगी। इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम यह साथ लेकर जाओ और एक बात याद रखना कि इस सोने का सही जगह इस्तेमाल करना।
नरेंद्र सोने का संदूक उठाकर अपने घर ले जाता है और अपनी मां को सारी बात बताता है।
बेटा, तुझे ऊपर वाले ने दौलत से नवाजा है। इस सोने का सही जगह इस्तेमाल करना। जैसे हम गरीब हैं, वैसे ही दूसरी भी गरीब है। तुम सबकी मदद करना। जो दूसरों की मदद करता है, ईश्वर उसकी मदद करता है।
मां, जैसा तुम कहोगी वैसा ही होगा। मैं इस सोने को बेचकर जमीन लूंगा और उस पर खेती करूंगा।
नरेंद्र सब सोना बेचकर गांव में बहुत सारी जमीन खरीदता है। उसके खेत की पैदावार अच्छी होती है। वह अपने गांव में ऐलान करवा देता है, जिसे भी मदद की जरूरत हो या फिर कोई भी परेशानी हो, वह नरेंद्र के यहाँ मदद के लिए आ सकता है। एक दिन नरेंद्र की मां नरेंद्र से कहती है,
बेटा, अब हमारे पास किसी चीज़ की कमी नहीं है, इसीलिए मैं सोच रही थी कि तू शादी कर ले। मेरे शरीर में इतनी जान नहीं है कि मैं घर का काम कर सकूं। तेरी शादी हो जाएगी तो मुझे राहत मिल जाएगी।
कुछ ही दिनों में नरेंद्र की मां नरेंद्र की शादी करवा देती है। नरेंद्र की पत्नी शुरू में घर का सारा काम अच्छे से करती है, लेकिन कुछ दिनों बाद वह घर का काम करना छोड़ देती है। उतनी देर काम करती जब तक नरेंद्र घर पर रहता, लेकिन नरेंद्र के जाने के बाद नरेंद्र की मां से सारा काम करवाती थी।
ऐ बुढ़िया, तू खाती तो बहुत है, लेकिन काम कुछ नहीं करती। तूने मुझे क्या मशीन समझ रखा है जो काम पर काम बताती रहती है। अब घर का सारा काम तू ही कर। अगर काम नहीं किया तो तुझे घर से निकाल दूंगी। अगर तूने अपने बेटे को कुछ बताया तो तुझे वृद्धाश्रम में छोड़ आऊंगी। फिर तू पड़ी रहना वहां। और सुन, सारा काम हो जाने के बाद मेरे लिए चाय बनाना अच्छी सी।
बेटा, बाहर गरीब लोग मदद के लिए आए हैं, उन्हें कुछ पैसे या फिर राशन दे दो।
आज से इस घर में किसी की मदद नहीं होगी, ना ही पैसे दिए जाएंगे और ना ही राशन। मेरा पति इतनी मेहनत से पैसे कमाता है और मैं उन पैसों को इन गरीब लोगों में उड़ा दूं, ये सही नहीं है। अब घर में जो होगा मेरी मर्जी से होगा।
उधर वह बूढ़े बाबा जिन्होंने नरेंद्र को सोने का संदूक दिया था, वह सोचते हैं कि नरेंद्र को जो उसने सोना दिया था वह उसका सही से इस्तेमाल कर रहा है कि नहीं। वह नरेंद्र के घर मदद के लिए जाता है।
अरे बेटा, घर पर कोई है? मुझे मदद की जरूरत है।
इतने में नरेंद्र की पत्नी आती है और बूढ़े आदमी से कहती है,
ए बूढ़े, क्यों चिल्ला रहा है? हम क्या बहरे हैं जो इतनी जोर जोर से चिल्ला रहा है? बता अब क्या हुआ?
बेटा, मुझे नरेंद्र से मिलना है, मुझे उससे काम था। मेरी दो बेटियों की शादी है, इसीलिए थोड़ी मदद के लिए आया हूं।
तेरी बेटियों की शादी है तो हम क्या करें? नरेंद्र, तुम जैसे गरीब लोगों से नहीं मिलता है, समझे? मालदार आदमी देखा नहीं कि मुंह उठाकर चले आते हैं।
बेटी, तुम नादान हो, इस तरह किसी बूढ़े आदमी का अपमान नहीं करते। मुझे सिर्फ एक बार नरेंद्र से मिलना है बस।
अरे एक बार बोल दिया नरेंद्र, गरीब लोगों से नहीं मिलता है। वह तो गरीब लोगों की तरफ देखता भी नहीं है। चलो अब यहां से जाओ।
बूढ़ा वहां से चला जाता है। उतने में ही नरेंद्र वहां आ जाता है और अपनी मां से कहता है,
माँ, बाहर इतने में आदमी औरत मदद के लिए खड़े हैं, तुमने उन्हें कुछ दिया नहीं और तुम्हारी यह हालात कैसे हो रही है?
नरेंद्र की मां चुप रहती है। नरेंद्र की पत्नी कहती है,
अगर हम सब लोगों को ऐसे ही राशन और पैसे बांटते रहेंगे तो हमारी तो सारी दौलत ही उनके पीछे खत्म हो जाएगी।
ऐसा कभी नहीं होगा सुमित्रा, किसी गरीब को देने से कुछ कमी नहीं आती है। दौलत आज है कल नहीं। तुम ये फिजूल की बातें मत किया करो। मैं जब तक जिंदा रहूंगा तब तक गरीबों की मदद करता रहूंगा। और मां की ये हालत कैसे हो रही है? तुम जब से आई हो मां चुप चुप रहती है, आखिर बात क्या है?
नरेंद्र की मां नरेंद्र को सारी बात बताती है।
बेटा, तेरी पत्नी मुझसे घर का सारा काम करवाती है और मुझे धमकी देती है कि अगर मैंने तुम्हें बताया तो मुझे घर से निकाल देगी।
यह मैं क्या सुन रहा हूं सुमित्रा? तुम मां से घर का सारा काम करवाती हो और मां को घर से निकालने की धमकी देती हो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे मां से घर का काम करवाने की? मेरी मां ने जिंदगी भर मुसीबत कुटी है, पूरी जिंदगी गरीबी में निकाली है। थोड़ा सा आराम मिला है तो तुम परेशान करती हो। मैंने तुमसे शादी इसलिए नहीं की तुम मेरी मां को परेशान करो, बल्कि इसीलिए की कि मेरी मां को आराम मिल सके। तुम अभी के अभी अपने पिताजी के घर चली जाओ, वरना अच्छा नहीं होगा।
मुझे माफ कर दीजिए, आगे से ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मैं आपके पैर पकड़ती हूँ।
बेटा माफ कर दे, आखिर गलती इंसान से ही होती है।
इतने में ही वह बूढ़ा आदमी आ जाता है और नरेंद्र से कहता है।
बेटा, मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली है। मैं थोड़ी देर पहले तुम्हारे घर आया था तुमसे मिलने के लिए, लेकिन तुम्हारी पत्नी ने कह दिया कि तुम गरीब लोगों से नहीं मिलते हो। मुझे यकीन नहीं हुआ, इसलिए मैं बाहर खड़ा तुम्हारा इंतजार कर रहा था। तुम्हारी पत्नी नादान है, इसे माफ कर दो। अब यह दोबारा ऐसा नहीं करेगी।
नरेंद्र अपनी पत्नी को माफ कर देता है, फिर पूरा परिवार साथ में खुशी खुशी रहता है। कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी? अगर आपको कहानी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.